इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज Defence Detective बताएगा कि डीआरडीओ को आज एक बड़ी कामयाबी मिली है शौर्य मिसाइल के सफल परीक्षण के रूप में। क्या है इस मिसाइल की खासियत, कितनी है इसकी रेंज और हमारे जो ये दो पड़ोसी देश हैं उनमें कितनी भीतर तक जाकर ये शौर्य मिसाइल मार कर सकती है, इसकी सारी जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं।
अच्छा, एक बात जो सबसे पहले क्लियर करनी जरूरी है, ये शौर्य मिसाइल है, सूर्य मिसाइल नहीं है। सूर्य मिसाइल की अभी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है। खबरों के मुताबिक ये भारत की सबसे लंबी दूरी की आईसीबीएम यानी इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। इस पर अलग से एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा। इस वीडियो में बात सिर्फ शौर्य मिसाइल और इसके स्ट्रेटेजिक महत्व की होगी।
इस मिसाइल का टेस्ट ऐसे वक्त में हुआ है जब चीन से एलएसी पर हमारा तनाव बढ़ा हुआ है। दोनों देशों की सेनाएं आमने सामने हैं। तनाव इतना ज्यादा है कि भारी मात्रा में हथियार भी वहां डिप्लॉय किए गए हैं और इनमें मिसाइलें भी हैं। चीन की तरफ से लंबी दूरी की मिसाइलें लगाई गई हैं, तो हमारी तरफ से भी ब्रह्मोस, आकाश, निर्भय, ये सारी मिसाइलें वहां तैनात की जा चुकी हैं। इसी बीच शौर्य मिसाइल का परीक्षण भारत करता है। तो जाहिर सी बात है चीन को इस मिसाइल के परीक्षण से बेहद कड़ा संदेश दे दिया गया है।
शौर्य सतह से सतह पर मार करने वाली एक टैक्टिकल बैलिस्टिक मिसाइल है। इसे डीआरडीओ ने बनाया है। इसकी लंबाई 33 फीट, मोटाई 2.4 फीट और वजन बासठ सौ किलो है। इसके वॉरहेड का वजन 200 से 1000 किलो तक हो सकता है। इसमें पारंपरिक या फिर परमाणु दोनों तरह के वॉरहेड लगाए जा सकते हैं।
शौर्य एक हाइपरसोनिक मिसाइल है। इसे आप यूं समझिए, मैं आपको समझाता हूं। जो निर्भय मिसाइल है जिसे तैनात किया गया है लद्दाख में, वो एक सबसोनिक है। जो ब्रह्मोस है वो एक सुपरसोनिक मिसाइल है और शौर्य उससे भी आगे बढ़कर हाइपरसोनिक मिसाइल है। सुपरसोनिक का मतलब होता है आवाज से कई गुना तेज, यानी कि 3-4 गुना तेज। सबसोनिक का मतलब होता है आवाज से कम रफ्तार और हाइपरसोनिक का मतलब होता है आवाज से कम से कम 6 से 7 गुना ज्यादा तेज रफ्तार।
शौर्य मिसाइल की रफ्तार है 9188 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी आवाज से साढ़े सात गुना ज्यादा तेज। अगर इसे सेकंड में तब्दील करें तो यह करीब 2.5 किलोमीटर एक सेकंड में चली जाती है। इसका फ्लाइट एल्टीट्यूड 50 किलोमीटर है, यानी यह जमीन से 50 किलोमीटर ऊपर उड़ान भरती है। इसमें two stage solid rocket motor engine लगा है जो सॉलिड फ्यूल का इस्तेमाल करता है। इसकी ऑपरेशनल रेंज है 700 किलोमीटर से 1900 किलोमीटर तक। अब आप सोच रहे होंगे कि ज्यादातर खबरों में तो इसकी रेंज 800 किलोमीटर बताई जा रही है और मैं बता रहा हूं 1900 किलोमीटर। तो हैरान मत होइए, रेंज पर जो दुविधा है उसे मैं आसान भाषा में समझाता हूं। पहले आज की बात करते हैं। ये जो 800 किलोमीटर की रेंज आज बताई जा रही है वो 1000 किलो के वॉरहेड के साथ है। इससे पहले जो टेस्ट हुए थे उसमें 1000 किलो के वॉरहेड के साथ रेंज 700 किलोमीटर थी, यानी आज के इस टेस्ट से फायदा मैक्सिमम पेलोड के साथ रेंज को मिला है। इसमें 100 किलोमीटर का इजाफा हो गया है। रही बात 1900 किलोमीटर के रेंज की, तो इसका जवाब यह है कि पेलोड का वजन जैसे जैसे कम किया जाएगा इसकी रेंज बढ़ती जाएगी, यानी जितना हल्का वॉरहेड होगा उतनी दूर तक ये मार कर पाएगी। वॉरहेड का वजन कम होने से रेंज तो बढ़ जाएगी, लेकिन इसके नुकसान करने की क्षमता घट जाएगी, यानी लंबी दूरी में इसके द्वारा नष्ट होने वाला इलाका कम हो जाएगा।
शौर्य मिसाइल की सबसे बड़ी खूबी यह है कि फायर करने के बाद दुश्मन के रडार को इसे डिटेक्ट करने, ट्रैक करने और इसे इंटरसेप्ट करने के लिए सिर्फ 400 सेकंड्स मिलते हैं, यानी करीब 7 मिनट। और आप इससे समझ सकते हैं कि दुश्मनों के लिए इसे रोक पाना कितना मुश्किल होगा। डीआरडीओ ने इसका डिजाइन इस तरह बनाया है कि फायर होने से पहले दुश्मन के लिए इस मिसाइल का पता लगा पाना बेहद मुश्किल होगा।
इसे कंपोजिट कैनिस्टर में स्टोर किया जा सकता है, जिससे इसे छुपा कर ले जाना बेहद आसान हो जाता है। इसे साइलो यानी अंडरग्राउंड बने कैनिस्टर में भी रखा जा सकता है। अंडरग्राउंड साइलो में रखने का फायदा यह है कि दुश्मन का सैटेलाइट इसे ढूंढ नहीं सकता। इसकी एक और खासियत यह है कि कंपोजिट कैनिस्टर में लंबे वक्त तक बिना मेंटेनेंस के भी यह रखी जा सकती है। यही नहीं, इसे ट्रक पर माउंट करके भी ट्रांसपोर्ट और फायर किया जा सकता है। एक ट्रक पर एक मिसाइल होने से इसे सैटेलाइट द्वारा डिटेक्ट कर पाना मुश्किल हो जाता है, यानी कुल मिलाकर दुश्मन को शौर्य मिसाइल सरप्राइज अटैक दे सकती है। अगर इसकी सटीकता की बात करें तो इसकी सीईपी यानी सर्किल ऑफ इक्वल प्रोबेबिलिटी 20 से 30 मीटर है। इसका मतलब यह है कि निश्चित किए गए टारगेट के 20 से 30 मीटर के दायरे में ही यह गिरेगी, जिसे एक बेहद अच्छी एक्यूरेसी मानी जाएगी। पड़ोसी देशों में कितनी अंदर तक शौर्य मिसाइल मार कर सकती है यह बताऊं उससे पहले वही पुरानी गुजारिश, अगर आपने अभी तक Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज दाईं ओर दिख रहे लाल बटन पर क्लिक कर दें, चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और साथ ही बेल आइकॉन दबाना भी ना भूलें, जिससे हमारे हर नए वीडियो की जानकारी आप तक फौरन पहुंच जाएगी। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि हमारे जो दोनों पड़ोसी मुल्क हैं उनके लिए यह मिसाइल कितनी खतरनाक है। स्क्रीन पर इस मैप में जो गोला आपको दिख रहा है वही शौर्य मिसाइल की रेंज है। पूरा पाकिस्तान इसमें शामिल है, यहां तक कि अफगानिस्तान, नॉर्थ में कजाकिस्तान का आधा इलाका। इधर पूर्व में चीन की बात करें तो आप देख सकते हैं कि पूरा तिब्बत, या यूं कहें कि चीन का ये पूरा वेस्टर्न थिएटर कमांड ही शौर्य मिसाइल की रेंज में है, तो गलत नहीं होगा। तो साफ है इसकी मारक क्षमता बहुत जबरदस्त है। इसे फायर करने के लिए कुछ ही मिनटों में तैयार किया जा सकता है। रफ्तार तेज होने से इसे रोक पाना बहुत मुश्किल है। पारंपरिक विस्फोटकों के साथ इसे परमाणु बम से भी लैस किया जा सकता है, तो इससे होने वाली तबाही भी बड़ी है। यानी शौर्य मिसाइल के जरिए दुश्मनों के एयरफील्ड्स, मिलिट्री इंस्टॉलेशंस, बेहद आसानी से और जल्दी बर्बाद किए जा सकते हैं।
दोस्तों, उम्मीद है Defence Detective का ये एपिसोड आपको पसंद आया होगा। तो अगर पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए और साथ ही साथ कम से कम 10 लोगों को ये वीडियो फॉरवर्ड कीजिए, जिससे देश को पता चल सके कि हमारी सेना की असल ताकत क्या है। जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।